तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने YouTube channel Study With Vishal में। तो फ्रेंड्स, आज हम Hp police bharti 2021 के लिए जो है ज्योग्राफी भूगोल के जो है टॉप 30 क्वेश्चंस करेंगे जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। आपको पता होगा कि Hp police के एग्जाम में जो है ज्योग्राफी भूगोल से जो है आपको जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक ये दो तीन क्वेश्चन जो आपको जो है हमेशा जो है पूछे जाते हैं आपके एग्जाम में। तो फ्रेंड्स, आज जो क्वेश्चन करवाएंगे आपको जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और प्रीवियस ईयर एग्जाम में आए हुए हैं और उनसे रिलेटेड भी क्वेश्चन आपको जो है करवाए जाएंगे ताकि आपको जो है एग्जाम में उन क्वेश्चंस को जो है अटैम्प्ट कर सको, आप अपने मार्क्स जो है ज्योग्राफी के जो भी बनते हैं उनको जो है पूरे अटैम्प्ट कर सको। ठीक है, तो चलते हैं वीडियो की तरफ। अगर आप जो है पहली बार चैनल पर जो है आए हैं तो चैनल को जो है जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आपको जो है आने वाली हर इंपॉर्टेंट वीडियो का जो है नोटिफिकेशन आसानी से मिलता रहे। और आपको जो है इस वीडियो का जो है पीडीएफ दिया जाएगा जो 30 क्वेश्चन होंगे और उसके साथ जो भी क्वेश्चन दिए जाएंगे उनका फ्री पीडीएफ आपको जो है TELEGRAM CHANNEL पर जो है दे दिया जाएगा। उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से ज्वाइन करके उसको डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो चलते हैं वीडियो की तरफ। तो दोस्तों चलते हैं। ठीक है, तो आज जो है जो क्वेश्चन हमने लिए हैं वो ब्रह्मांड से, ठीक है, और ग्रहों से जो भी हमारा जो क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है, उससे जो यहाँ से जो है भूगोल से जो आपके क्वेश्चन लिए गए हैं। ठीक है, तो चलते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। ठीक है, आपको ये भी बताना है कि आपके कितने मार्क्स बन रहे हैं, वो कमेंट सेक्शन में आपने जो है जरूर बताना है। वीडियो को लाइक करें जिसने अभी तक लाइक नहीं करा है। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन जो हमारा है, प्रथम व्यक्ति जिसने जो है विश्व का मानचित्र बनाया था, A B Taylor, Alfred Wegener या एनेक्सीमेंडर या जॉन लॉरेंस। ठीक है, तो आपके पास चार ऑप्शन है, आपको जो अपना आंसर लगाना है, इसका आंसर क्या होगा। ठीक है दोस्तों, तो इसका सही जो आंसर हो जाएगा हमारे पास उसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, एनेक्सीमेंडर जो थे उन्होंने जो है विश्व का मानचित्र जो है बनाया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है। दोस्तों मैं बता दूं आपको इन्हीं क्वेश्चंस को पढ़ना है ओनली, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो जो है रहने वाला है। ठीक है, तो सेकंड क्वेश्चन हमारे पास है, भूगोल का पिता जो है किसे कहा जाता है, इरेटोस्थनीज, केपलर, फ्रेडरिक या कॉपरनिकस। ठीक है, तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फादर ऑफ जियोग्राफी किसे कहा जाता है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा इरेटोस्थनीज। ठीक है, बहुत ही आसान था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, मानव भूगोल का पिता जो है किसे कहा जाता है, कॉपरनिकस को, फ्रेडरिक रेटजेल, एनेक्सीमेंडर या नन ऑफ these. ठीक है, तो आपको पता है एनेक्सीमेंडर किसे कहा जाता है, अ, किसे कहा जाता है, तो वो थे भूगोल के, ठीक है, सॉरी, भूगोल की पिता जो है किया जाता, अ, किसे कहा जाता था। पिछला क्वेश्चन आप देख सकते हैं, ए आंसर इसका सही था, इरेटोस्थनीज। ठीक है, तो ए इसका सही आंसर था। ठीक है, तो आपको पता है एनेक्सीमेंडर तो हो गए भूगोल के पिता, अब मानव भूगोल के पिता, ठीक है, दोनों डिफरेंट क्वेश्चन है, तो इसका सही जो आंसर क्या हो जाएगा। ठीक है, तो इसका सही आंसर है option number B, Friedrich Ratzel. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, सौर मंडल की खोज कब और किसने की थी। ठीक है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, एनेक्सीमेंडर, कॉपरनिकस, केपलर या एरेटोस्थनीज। ठीक है, तो मैं बता दूं सौरमंडल की खोज की थी वो की थी कॉपरनिकस ने। ठीक है, याद रखेंगे कॉपरनिकस ने की थी, वो कब की थी और वो कहाँ के निवासी थे, ठीक है। तो उन्होंने की थी 1543 ईस्वी में, ठीक है, और पोलैंड के वो वासी थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ग्रहों की गति का नियम जो है किसने दिया था? केपलर ने, कॉपरनिकस ने, अनेक्सिमेंडर ने या न्यूटन ने, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, इसको भी जरूर याद रखिएगा। तो इसका सही जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा केपलर, ठीक है। ग्रहों की गति का नियम दिया था केपलर ने, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रह्मांड का अध्ययन क्या कहलाता है? यूनिवर्स का, द स्टडी ऑफ यूनिवर्स क्या कहलाता है? एंड्रोमेडा, सेरिकल्चर, कॉस्मोलॉजी, आर्कियोलॉजी, ठीक है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, कॉस्मोलॉजी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, बहुत आसान क्वेश्चन है और बहुत बेसिक क्वेश्चन है, ठीक है। बिग बैंग थ्योरी खोजी गई थी, किसके द्वारा खोजी गई थी? Marco Polo, George Lemaitre, James Cook या जेनी बैरेट। तो इसका सही आंसर है जॉर्ज लेमेत्रे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हमारी आकाश गंगा का नाम क्या है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में ये क्वेश्चन जो है पूछा भी गया है, ठीक है। हमारी आकाश गंगा का नाम क्या है? Andromeda, Milky Way, Indian galaxy या नन ऑफ these, ठीक है। आपके पास चार ऑप्शन, अपना आंसर लगाना है क्या होगा, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा मिल्की वे, ठीक है। और हमारी आकाश गंगा के अलग नाम भी हैं, वो भी मैं अभी आपको बताने वाला हूँ। तो वो है मंदाकिनी, दुग्ध मेखला, ठीक है। और इसकी शेप जो है वो है स्पाइरल, ठीक है, यानी कि सर्पिलाकार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो हमारी आकाशगंगा का निकटवर्ती पड़ोसी आकाशगंगा का नाम जो है क्या है, ठीक है। तो हमारी है मंदाकिनी, ठीक है, दुग्ध मेखला और मिल्की वे जो मैंने आपको बताया। तो इसके जो निकटवर्ती की जो आकाशगंगा है उसका नाम क्या है, ठीक है। तो वो आपको जो है इस क्वेश्चन में पूछा गया था, ठीक है। तो Andromeda, Indian galaxy, Pakistan galaxy या नेपाल गैलेक्सी, ठीक है। तो इसका सही जो आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, एंड्रोमेडा, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। और इसको जो क्या कहा जाता है, तो इसका इसका जो हिंदी में नाम है वो है मंदाकिनी, ठीक है। याद रखेंगे आप, जो हमारी आकाशगंगा है, हमारी आकाशगंगा है उसका जो निकटवर्ती आकाशगंगा है उसका नाम है मंदाकिनी, ठीक है। और हमारी का है जो है वो है मिल्की वे या दूध मेखला, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब तक जो है कितने तारामंडलों की जो है पहचान की गई है? 89, 88, 87 या 86, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। 88 तारामंडलों की जो है पहचान अभी तक जो है की जा चुकी है, ठीक है। कई बुक्स पे आपको जो है आंसर इसका 89 भी मिलेगा, ठीक है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। और इस क्वेश्चन के बारे में जो मैं आपको बता दूं, सबसे बड़ा जो कॉन्स्टलेशन है यानी कि तारामंडल है वो हाइड्रा या सेंटरस, दोनों जो है अगर आपको ऑप्शन में दिखते हैं, ठीक है, तो हाइड्रा सेलेक्ट करिएगा, ठीक है। और इनमें दोनों में से जो है एक ही आपको जो है ऑप्शन में देखने को मिल सकता है, ठीक है। और सबसे छोटा जो तारामंडल है वो है क्रक्स, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। तारों में जो है सर्वाधिक कौन सी गैस पाई जाती है, ठीक है। तो कौन सी गैस पाई जाती है? नाइट्रोजन, हीलियम, कार्बन मोनोऑक्साइड या हाइड्रोजन, ठीक है। तो इसका सही जो आंसर है वो है हाइड्रोजन। तो इसका परसेंटेज कितना कितना रहता है वो मैं आपको बताने वाला हूँ अभी, ठीक है। तो आंसर इसका डी था, ठीक है। तो हाइड्रोजन इसमें जो है 71% पाई जाती है और हीलियम पाई जाती है 26.5%, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो सबसे अधिक चमकीला तारा जो है कौन सा है? पोलैरिस, डॉग स्टार, रिजल या नन ऑफ these. तो इसका सही आंसर है डॉग स्टार, यानी कि जिसको साइरस भी कहा जाता है, ठीक है। तो साइरस भी इसको जो है इस ग्रह को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 13 हमारे पास है, सूर्य क्या है? गर्मी का गोला, सफ़ेद गोला, एक तारा, एक गर्म ग्रह, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं सूर्य भी जो है एक तारा है, याद रखेंगे आप, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और सूर्य में भी जो है कौन कौन सी गैसेस पाई जाती है? तो हाइड्रोजन पाई जाती है, ठीक है। हाइड्रोजन का 71% मैंने आपको बताया, और दूसरी जो गैस थी हमारी उसका हीलियम का कितना बताया, ठीक है, 26.5, ठीक है, याद रखेंगे आप, इतना ही है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ध्रुव तारा जो है कौन सी दिशा में जो है दिखाई देता है, ठीक है। तो वो है पूरब, पश्चिम, उत्तर और दक्षिण। कौन सी दिशा में दिखाई देता है? तो इसका सही आंसर है उत्तर दिशा में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हेली धूमकेतु कितने वर्ष बाद जो है दिखाई देता है? 70 वर्ष बाद, चौहत्तर वर्ष बाद, ये छिहत्तर वर्ष बाद, ये उनासी वर्ष बाद, ठीक है। तो वो दे, दे, दिखाई देता है 76 वर्षों के बाद, ठीक है। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसी के ऊपर बेस्ड है। हेली धूमकेतु जो है अंतिम बार कब देखा गया था? तो कब देखा गया था? 1965 को, 1986 को, 1987 को या 1999 को, ठीक है। तो उसका सही आंसर है 1986 को जो है पहली अंतिम बार देखा गया था, ठीक है। तो कितने वर्ष बाद दिखाई देता है? छिहत्तर बार, छिहत्तर वर्ष बाद दिखाई देता है। तो 1986 में जो है जब हम ऐड करेंगे 76 तो हमारे पास आ जाएगा 2062 में जो है अब हमको जो है हेली धूमकेतु जो है देखने को मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सूर्य के प्रकाश को जो है पृथ्वी पर पहुंचने में कितना समय लगता है, ठीक है। 8 मिनट 20 सेकेंड, 200 सेकेंड, 10 मिनट या 500 सेकेंड, ठीक है। तो इसका सही जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए और ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। तो मैं आपको एक और बात बता दूं कि कई बुक्स में जो है इसका आंसर 8 मिनट 16.6 सेकेंड भी होगा, तो वो भी सही है, ठीक है। तो दोस्तों इसका सही जो आंसर मैंने आपको बता दिया, ऑप्शन नंबर ए और डी बिल्कुल सही है, ठीक है। अगर 8 मिनट 16.6 सेकंड होगा तो वो भी आंसर जो है बिल्कुल सही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, ठीक है। तो अब जो है मैं आपको बताने वाला हूँ सौर मंडल के ग्रहों के बारे में जो भी क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है, और जितने भी यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं वो मैं आपको जो है यहाँ पे करवाए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सौर मंडल यानी कि जो यहाँ पे ये जो है वो है सूर्य, और उसके बाद बुध है, फिर शुक्र, फिर पृथ्वी, फिर मंगल, फिर बृहस्पति, फिर शनि, फिर अरुण, फिर वरुण, फिर प्लूटो, ठीक है। तो यहाँ पे प्लूटो को जो है हम काउंट नहीं करेंगे, ठीक है।
तो ये अब हमारा ग्रह नहीं रहा है, ठीक है। तो <clears throat> ठीक है, तो अब मैं आपको बता दूं, ट्रिक आपको बताते हैं कि इनको जो है याद कैसे रखना है, ठीक है। ग्रहों को याद रखने की ट्रिक जो है मैं आपको बताने जा रहा हूँ, किसी को पता नहीं होगा, ठीक है, जिसको पता है वो बिल्कुल सही है, अगर किसी को पता नहीं है तो यहाँ से जो है देख सकता है, ठीक है। तो my very excellent mom just served us noodles, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पे जो है ये दिया रखा है, ये आपको सेंटेंस जो है याद करना है, my very excellent mom just, just serve us noodles, ठीक है। तो माई से मरकरी, बुध, वेरी से वीनस और एक्सीलेंट से अर्थ और जस्ट से जुपिटर और सर्व से सैटर्न और यूएस से यूरेनस, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं यहाँ पे माई है, ठीक है, यहाँ से आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे जो है फर्स्ट मरकरी होगा, ठीक है। यहाँ पे एक ग्रह जो है हमसे मार्स जो है छूट गया, ठीक है, मॉम की जगह जो था, ठीक है। तो यहाँ उसको आप जो है जरूर इंक्लूड कर लें, ठीक है। माई वेरी एक्सलेंट मॉम, ठीक है, मॉम यहाँ पे होगा, ठीक है। तो मॉम का हो जाएगा मार्स यानी कि मंगल, ठीक है, याद रखेंगे आप। तो नेक्स्ट अभी क्वेश्चन पे चलते हैं, ठीक है। सॉरी यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है मॉम मार्स और नूडल्स नेपच्यून, ठीक है, नीचे लिखा हुआ था। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है क्वेश्चन नंबर 18, शुक्र ग्रह जो है किस दिशा की ओर परिक्रमा करता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पूरब से पश्चिम। मैं आपको बता दूं हमारे पास 8 ग्रह हैं, ठीक है, एक, दो ग्रह ऐसे हैं शुक्र और अरुण, ठीक है, जो कि पूरब से पश्चिम दिशा की ओर जो है परिक्रमा करते हैं, ठीक है। और बाकी जो ग्रह हैं वो पश्चिम से पूरब परिक्रमा करते हैं, ठीक है। बाकी ग्रह जो हैं पश्चिम से पूरब की ओर जो है परिक्रमा करते हैं और जो शुक्र और अरुण हैं वो पूरब से पूरब से पश्चिम की ओर जो है परिक्रमा करते हैं। याद रखेंगे आप इसको, अभी नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, सूर्य के सबसे निकट ग्रह कौन सा है? तो मैंने आपको इमेज बताई थी, ठीक है, सूर्य के निकट, इस इमेज को आप याद रखेंगे, सूर्य के निकट कौन सा है? तो यहाँ से देख सकते हैं आप बुध सबसे नज़दीक है, ठीक है। तो बुध जो है इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये। तो अभी जो है इनके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो बुध से रिलेटेड हैं उनको हम करेंगे, ठीक है। आपको इनको जरूर याद रखना है, नोट डाउन कर लीजिए। तो सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह जो है बुध है, ठीक है। और यहाँ पर जो है दिन जो है गर्म होते हैं और रातें जो है बर्फीली होती हैं, ठीक है। और बुध जो है सूर्य की परिक्रमा सबसे कम दिनों में जो है करता है। कितने दिनों में करता है? 88 दिनों में पूरी करता है, ठीक है। इस ग्रह पर जो है वायुमंडल नहीं है, यहाँ जीवन संभव नहीं है। और बुध ग्रह का कोई जो है उपग्रह भी नहीं है, यानी कि यहाँ पे सॉरी यहाँ पे गलत हो गया थोड़ा, ठीक है। बुध ग्रह का जो है कोई भी उपग्रह नहीं है, ठीक है, याद रखेंगे आप। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, याद इसको जो है बिल्कुल जो है पूरा नोट डाउन कर लीजिए और याद कर लीजिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, पृथ्वी के निकट का ग्रह, ठीक है, पृथ्वी के निकट का ग्रह कौन सा है, ठीक है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो इमेज पे जाइए, ठीक है, पृथ्वी के निकट का ग्रह कौन सा है, तो वह है शुक्र, ठीक है, यहाँ से देख सकते हैं आप। तो इसका सही आंसर है शुक्र, ठीक है। बी ये बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था ये, इसको जरूर याद रखें।
और अभी मैं आपको बता रहा हूँ कि इसके जो इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं उनको भी अभी बताने वाला हूँ, ठीक है। तो सबसे चमकीला और सबसे गर्म ग्रह है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाता है कि सबसे चमकीला और गर्म ग्रह कौन सा है तो वो है शुक्र। और शुक्र जो है ग्रह सूर्य ग्रह की सूर्य की परिक्रमा जो है पूरब से पश्चिम की ओर करता है, इसलिए इसका सूर्य उदय जो है पश्चिम की तरफ और सूर्य अस्त जो है पूरब में होता है। मैंने आपको बता दिया है सूर्य जो है सूर्य की परिक्रमा जो करता है शुक्र ग्रह तो वो कर सकता है करता है पूरब से पश्चिम की ओर, ठीक है। इसलिए जो है सूर्य उदय उसका पश्चिम में होता है और अस्त जो होता है वो पूरब में होता है, ठीक है। इस ग्रह को जो है इवनिंग स्टार और मॉर्निंग स्टार भी कहा जाता है, यानी कि सांझ का तारा और भोज का तारा, ठीक है, इसको कहा जाता है। और इस ग्रह की जो है शेप और डेंसिटी, यानी कि इसका जो शेप है और डेंसिटी है वो पृथ्वी के समान है, ठीक है, तभी इसको जो है पृथ्वी का जुड़वा ग्रह भी कहा जाता है। शुक्र ग्रह को जो है पृथ्वी की बहन और पृथ्वी का जुड़ा जुड़वा ग्रह भी जो है कहा जाता है, ठीक है। और शुक्र ग्रह का जो है कोई भी उपग्रह नहीं है, यानी कि बुध और शुक्र का जो है कोई भी उपग्रह नहीं है, ठीक है। तो इसमें जो है 95% जो है कार्बन डाइऑक्साइड पाई जाती है और 3.5% जो है नाइट्रोजन पाई जाती है, ठीक है, याद रखेंगे आप। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह है तो वो कौन सा है? तो वो है चंद्रमा। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, 22 नंबर क्वेश्चन, ठीक है। तो सॉरी इंपॉर्टेंट फैक्ट जो है पृथ्वी के बारे में अभी बताने वाला हूँ। तो पृथ्वी के विषुवत व्यास और ध्रुवीय व्यास, ठीक है, यानी कि ठीक है इक्वेटोरियल डायमीटर और जो पोल्स का डायमीटर होता है उनके बीच का जो डिफरेंस होता है वो होता है 43 किलोमीटर, ठीक है, इसको याद रखेंगे आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी अपने अक्ष पर जो है साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है, ठीक है। तो क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि पृथ्वी अपने अक्ष पर जो है कितने डिग्री झुकी हुई है, तो आपको पता होना चाहिए साढ़े तेईस डिग्री, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य सॉरी पृथ्वी को जो है नीला ग्रह जो कहा जाता है, ठीक है, किस ग्रह को नीला ग्रह कहा जाता है, ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह अपने अक्ष पर जो है किस तरफ से किस तरफ को घूमती है, तो पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है, ठीक है, और तेईस किलोमीटर पर मिनट की गति से घूमती है और यह एक चक्कर जो है तेईस घंटे छप्पन मिनट चालीस सेकंड में जो है पूरा करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट जो हमारा पॉइंट है वो है पृथ्वी को जो है सूर्य की परिक्रमा करने में जो है तीन सौ पैंसठ दिन पाँच घंटे अड़तालीस मिनट पैंतालीस सेकंड का समय लगता है। आपसे पूछ दिया जा सकता है कि, ठीक है, तो ये ठीक है तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटे जो है लगभग हो जाता है, ठीक है, बट आपको जो है अगर ऐसे दिया हो तो तीन सौ पैंसठ दिन पाँच घंटे अड़तालीस मिनट पैंतालीस सेकंड का जो है समय लगता है, ठीक है, पृथ्वी को जो है, ठीक है, पृथ्वी को सूर्य की परिक्रमा करने के लिए, ठीक है, ऐसे पूरा रोटेट होगा, ठीक है। तो अभी नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, सूर्य से जो है पृथ्वी की कम दूरी, ठीक है, कब होती है, तो होती है तीन जनवरी को। और सूर्य से पृथ्वी की मैक्सिमम दूरी कब होती है, तो होती है चार जुलाई को, ठीक है।
और ठीक है, एक और एक बात आपको बता दूं, एक पेरीहेलियन होता है, ठीक है, पेरीहेलियन, ठीक है, उसको अपसौर या उपसौर जो है इन कुछ हिंदी में मेरे को पता नहीं है, बट पेरीहेलियन क्या होता है, ठीक है, यहाँ पे हमारा सूर्य होता है और यहाँ पे हमारी पृथ्वी जो है इसके जो है रिवोल्यूशन करती है, ठीक है, इसके तरफ जो है चारों तरफ घूमती है। तो जब जो है यहाँ पे जो हमारी पृथ्वी होती है सूर्य के जो है नज़दीक होती है तो यहाँ पे इसको जो है पेरीहेलियन कहा जाता है। और जब जो है सूर्य जो है इससे मैक्स डिस्टेंस पे होता है, ठीक है, यानी कि मैक्सिमम डिस्टेंस जो है इस पे होता है, तो इसको जो है एफीलियन जो है कहा जाता है, ठीक है, पेरीहेलियन और एफीलियन, ठीक है। तो और एक फैक्ट है, तो इसके जो नज़दीक जब जो है पृथ्वी आती है, ठीक है, तो यहाँ पे जो है इसकी स्पीड जो है बढ़ जाती है, ठीक है, और इससे आगे जो है स्पीड इसकी कम हो जाती है, ठीक है, ये भी आप जो है इसके जो है याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, सौरमंडल की सबसे सौरमंडल का जो सबसे बड़ा ज्वालामुखी का जो है नाम क्या है? ओलिपस मेसी, कोलिमा, ग्लैरिस, नेवाडो, ठीक है, तो इसका सही आंसर है ओलिपस मेसी। और यह किस ग्रह का ग्रह में है? तो वो है मंगल ग्रह में, ठीक है, याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। तो अभी फैक्ट जो है इंपॉर्टेंट इसके मंगल ग्रह की, तो मंगल ग्रह को जो है लाल ग्रह भी कहा जाता है। मंगल ग्रह पर भी जो है ऋतु परिवर्तन होता है। मंगल ग्रह के जो है उपग्रह हैं फोबोस और डिवोस। तो डिवोस सौरमंडल का जो है सबसे छोटा उपग्रह है, याद रखेंगे, डिवोस जो है सौरमंडल का सबसे छोटा उपग्रह है। और सौरमंडल का सबसे बड़ा ज्वालामुखी जो है वो है ओलिपस मेसी। और सौरमंडल का सबसे ऊंचा पर्वत जो है निक्स ओलंपिया, जो माउंट एवरेस्ट से जो है तीन गुना अधिक ऊंचा है, मंगल ग्रह में है, ठीक है, याद रखेंगे। तो निक्स ओलंपिया आपसे पूछा जा सकता है कि कौन से जो है ग्रह में है, तो वो है मंगल ग्रह में। और क्या है ये पर्वत है, ठीक है, ऊंचा पर्वत जो माउंट एवरेस्ट से तीन गुना ऊंचा है। और सबसे बड़ा ज्वालामुखी है वो है ओलिपस मैसी, तो ये मंगल ग्रह में। और सबसे छोटा उपग्रह जो है वो है डिवोस, ठीक है, याद रखेंगे। और मंगल ग्रह पर भी जो है ऋतु परिवर्तन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, सबसे बड़ा उपग्रह कौन सा है? तो वो है गैनीमड। और गैनीमड जो है वो जुपिटर का जो है उपग्रह है, ठीक है, सबसे बड़ा उपग्रह है, याद रखेंगे। तो सबसे छोटा डिवोस हो गया और सबसे बड़ा गैनीमड, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो जुपिटर के इंपॉर्टेंट फैक्ट, सबसे बड़ा ग्रह है, ठीक है, सबसे बड़ा ग्रह, ठीक है। और गैनीमड जो है जुपिटर का सबसे बड़ा उपग्रह है। और सभी ग्रहों में से जो है रोटेशन स्पीड सबसे अधिक है, ठीक है, इसकी रोटेशन स्पीड 10 घंटे और इसको सूर्य की परिक्रमा लगाने में जो है 12 वर्ष का समय लगता है, ठीक है। तो सूर्य की परिक्रमा लगाने में जो है जुपिटर, ये जुपिटर है, ठीक है, ये सूर्य है, तो इसको जो है पूरा इस रोटेशन में परिक्रमा लगाने में जो है 12 वर्ष का समय लगता है, ठीक है। मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच जो है छोटे छोटे आकाशीय पिंड हैं जो सूर्य की परिक्रमा कर रहे हैं, इन्हें एक क्षुद्र ग्रह कहा जाता है, ठीक है। तो मंगल और बृहस्पति के बीच में, ठीक है, मंगल और बृहस्पति के बीच में जो है इनकी कक्षाओं के बीच जो है छोटे छोटे आकाशीय पिंड हैं, तो जो सूर्य की परिक्रमा करते हैं तो उनको क्या कहा जाता है? तो उनको क्षुद्र ग्रह कहा जाता है। तो इसका, ठीक है, जो तो सबसे बड़ा क्षुद्र ग्रह कौन सा है? वो है सीरस। याद रखेंगे, आपसे क्वेश्चन जो है पूछ लिया जाता है कि सबसे बड़ा क्षुद्र ग्रह जो है कौन सा है, तो इसका सही आंसर है सीरस, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, टाइटन किस ग्रह का उपग्रह है? शनि, शुक्र, मंगल या वरुण? तो इसका सही आंसर है शनि, ठीक है। टाइटन जो है शनि ग्रह का उपग्रह है, ठीक है। और ये दूसरा ब, दूसरा बड़ा, ठीक है, सबसे छोटा जो है वो है डिबोस, वो मंगल ग्रह का है। और सबसे बड़ा जो है वो है गैनीमड, वो है बृहस्पति का, ठीक है, यानी कि जुपिटर का। तो टाइटन जो है दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है वो है शनि का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इंपॉर्टेंट फैक्ट शनि से रिलेटेड। तो शनि जो है दूस शनि जो है दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है और इस ग्रह के चारों ओर जो है प्रकाश की कुंडली है जिसे जो है वलय कहा जाता है, ठीक है। तो आपसे वलय भी पूछा सकता है कि वलय क्या होता है, ठीक है। तो प्रकाश की कुंडली होती है, ठीक है। तो शनि ग्रह में आपने देखा होगा कि कुछ इस प्रकार के जो है रोटेशन जैसे होते हैं उसके पास, ठीक है, देख सकते हैं आप। तो इन वलयों की संख्या जो है सात है। इनकी खोज जो है किसके द्वारा की गई थी? गैलीलियो द्वारा, ठीक है, याद रखेंगे। और शनि का जो है सबसे बड़ा उपग्रह जो है टाइटन है, जो सौरमंडल का दूसरा सबसे बड़ा उपग्रह है, ये मैंने आपको बता दिया। तो इस ग्रह का जो है घनत्व जो है सबसे कम है, ठीक है, पानी से कम है, ठीक है, पानी से कम है, यानी कि यह ग्रह जो है पानी पर भी जो है तैर जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, लेटा हुआ ग्रह जो है कहा जाता है, किसे कहा जाता है? अर्थ, जुपिटर, यूरेनस या नेपच्यून? तो इसका सही आंसर है यूरेनस, ठीक है। तो इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं हम। यह सौरमंडल का जो है तीसरा सबसे बड़ा ग्रह है। इस ग्रह में जो है मीथेन पाई जाती है, मीथेन, ठीक है, मीथेन पाई जाती है, ठीक है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूरज से अधिकतम दूरी पर स्थित जो है कौन सा ग्रह है? ठीक है, पिक्चर में देख लीजिएगा, आपको आंसर मिल जाएगा, ठीक है। तो इसका सही आंसर है नेपच्यून, ठीक है, वरुण। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, the study of moon is known as earthnology, cardiology, sponography या सेलिनोलॉजी, ठीक है। तो इसका सही आंसर है option number D. Next question पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, चंद्रमा की रोशनी को जो है धरती पर पहुंचने में कितना समय लगता है? तो इसका सही आंसर है one point three second. Next question हमारे पास, धरती के समान वातावरण वाला उपग्रह कौन सा है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। यहाँ पे उपग्रह की बात की गई है, ग्रह की बात की नहीं की गई है, ठीक है। ग्रह बोलते तो शुक्र होता, ठीक है। तो यहाँ पे जो है उपग्रह की बात की गई तो वह है गैनीमड, ठीक है, याद रखेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो वीडियो को जो है ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ऐसी ही इंपॉर्टेंट वीडियोस देखने के लिए जो है चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें। और वीडियोस जो हैं हमारी प्लेलिस्ट जो है, प्लेलिस्ट में बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी आपको, वहाँ से आप वीडियोस वॉच कर सकते हैं। और तीन प्रैक्टिस सेट भी फुल एट्टी मार्क्स के जो हमारे चैनल पर पड़े हैं तो उनको आप जो है वहाँ से देख सकते हैं। धन्यवाद।